हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं भाई सब लोग? नीट का प्यार सीरीज में बहुत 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 स्वागत है बच्चों आपका। आज हम जो चीर फाड़ करने वाले हैं वो करने वाले हैं Circular Motion चैप्टर की, कि भाई साहब नीट जो है Circular Motion चैप्टर में पूछता किन सब टॉपिक्स में से है। तो भाई नीट का प्यार सीरीज में हर सब्जेक्ट, physics हो या केमिस्ट्री हो या बायोलॉजी हो, इसमें बच्चों आपके लिए हम हर चैप्टर का नीट का प्यार लेके आते हैं। नीट का प्यार मतलब कौन से सब टॉपिक्स नीट में ज्यादा पूछे जाते हैं। तो यार ये जानकारी अगर आप सीरियस तैयारी कर रहे हो ना, आपको होनी चाहिए, पता तो होना चाहिए यार। और आपके लिए हम ढूंढ के लेके आ रहे हैं। मतलब जब आप पीवाईक्यूज वगैरह करते हो तो ऐसे नजर में जा नहीं पाते, एनालिसिस हो नहीं पाता। लेकिन इस एनालिसिस को देखने के बाद में आपको क्लियर कट पता पड़ जाएगा नीट की मोहब्बत क्या है। पूरी प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट में गिवन है बच्चों। हर चैप्टर को उठाने से पहले, रिवाइज करने से पहले उसका नीट का प्यार जरूर देख लेना। तो यार देखो पूरी प्लेलिस्ट है, है ना। देखो हम इसमें सारे चैप्टर्स एक एक करके आपके पास में लाते जा रहे हैं, चाहे बायोलॉजी का हो, physics का हो, केमिस्ट्री का हो। आज बारी है Circular Motion की, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो सब लोग यार। भाई बहुत मेहनत लगती है इस सीरीज में। लास्ट 12 साल के पेपर्स लेके बैठते हैं, एनालिसिस करते हैं किस चैप्टर में से क्या पूछा जा रहा है, ठीक है ना। आज बारी है Circular Motion की। तो Circular Motion में अगर हम 2011 से देखें बच्चों तो 6 3 9 और 2 11, 11 सवाल आए हैं लास्ट 12 सवाल में। इसका मतलब 1 क्वेश्चन पर ईयर अप्रोक्सीमेटली आता है, है ना। 2022 में भी एक क्वेश्चन आया, 21 में एक क्वेश्चन आया, 20 स्किप हो गया, 19 में एक क्वेश्चन आया, फिर 18 17 स्किप हो गया, 16 में 2 क्वेश्चन आ गए, है ना, 15 में, फिर ऐसे ऑन एन एवरेज एक क्वेश्चन आ रहा है। Circular Motion से डायरेक्ट क्वेश्चन है ये। Circular Motion का यूज देखो रोटेशन मोशन में भी आता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि यार एक क्वेश्चन आ रहा तो मैं चैप्टर छोड़ दूं, नहीं। मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में भी आता है, इलेक्ट्रोस्टैट में भी आता है। तो ये चैप्टर वैसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके डायरेक्ट क्वेश्चन जो है ना सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं kinematics of circular motion में से। तो भाई Circular Motion की काइनेमेटिक्स, इसका मतलब जैसे वो इक्वेशन लगाते ना, तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन होती है, वो काइनेमेटिक्स में लगा दी, आरपीएम, इनसे सवाल ज्यादा आ रहे हैं। डायनामिक्स से देखें जिसमें फोर्स की बातें होती है, net force equal to M V square by R, Newton's law जिसमें लगते हैं बेसिकली, उससे कम क्वेश्चन आए हैं। काइनेमेटिक्स से ज्यादा क्वेश्चन आए और 2022 में भी काइनेमेटिक्स से ही आया है। डायनामिक्स वाला पार्ट मतलब फोर्स वाला पार्ट, उससे जनरली कम क्वेश्चन आए हैं, लेकिन इसका यूज आने वाले चैप्टर्स में ज्यादा आता है। वर्क पावर एनर्जी रोटेशन, उनमें इसका यूज आता है, तो स्किप नहीं कर सकते, इसको पढ़ना तो है। banking of road से दो क्वेश्चन आए हैं, तो banking of road के बेसिक फॉर्मूले पता होने चाहिए, ठीक है। तो अगर हम पीवाईक्यू खोल के एनालिसिस करें तो 2022 में देखो जो क्वेश्चन आया, कि भाई एंगुलर स्पीड इतने से इतने आरपीएम से इतने आरपीएम चेंज हो रही है सोलह सेकंड में। इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, फाइनल वेलोसिटी गिवन है, टाइम गिवन है, एक्सेलरेशन पूछा हुआ है, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो omega final equal to omega initial plus alpha T, alpha निकालना है इसमें आपको। थोड़ा सा ट्विस्ट का डाल दिया नीट ने, आपको इसमें आरपीएम में दे दिया डेटा। आरपीएम से आपको रेडियन पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले, है ना। तो भाई आरपीएम से रेडियन पर सेकंड में आपको कन्वर्ट करना आता है। सिंपल क्वेश्चन है, चार नंबर फोकट के बट रहे हैं, ये मान के चलो आप, ठीक है ना। इसी तरह से इक्कीस में देखें तो प्रोजेक्टाइल के साथ में कर दिया, थोड़ा सा क्वेश्चन को टफ बनाने की कोशिश करिए, प्रोजेक्टाइल के साथ मिक्स कर दिया। उन्नीस में आप देखोगे यहां पर <clears throat> डायनामिक्स का सवाल आया है, पर स्टैंडर्ड सवाल है कि वो घूम रहा है एक सिलेंडर, ठीक है ना, उसमें एक चीज है वो नीचे नहीं गिरे, इसके लिए मिनिमम कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। ये सारे सवाल ऑलमोस्ट अपने लेक्चर्स और शीट में से ही हैं। बहुत स्टैंडर्ड चीजें नीट पूछता है, बस आपको पता होनी चाहिए यार वो जनरली किसमें से ज्यादा पूछ रहा है। तो काइनेमेटिक्स वाला पार्ट स्ट्रॉन्ग करके जाना, ज्यादा क्वेश्चन उसके प्रैक्टिस करके आपको जाने हैं, और डायनेमिक्स और काइनेमेटिक्स, ठीक है, ऑल द बेस्ट। तो बच्चों ऐसे ही हम आपके पास हर चैप्टर के नीट का प्यार लेते जाएंगे। आप सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे टक क्लिक कर लो, ठीक है, और नीट का प्यार जरूर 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 इससे आप फायदा उठाना बच्चों। All the best.